तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने samsung galaxy की जो लॉक स्क्रीन होती है उसको कस्टमाइज कर पाएंगे, वो भी iOS 16 की तरह। आपने देखा होगा iOS 16 का नया अपडेट आया, उसमें जो कि उसकी लॉक स्क्रीन है पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। वैसे ही आप अपने samsung galaxy में उसको कर सकते हैं। कैसे करना होगा, क्या प्रोसेस रहेगी, आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, आप कैसे अपने samsung galaxy की जो लॉक स्क्रीन है उसको कस्टमाइज कर पाएंगे आईफोन iOS 16 की तरह। तो दोस्तों ये देखेंगे मैंने कस्टमाइज करके रखा हुआ है। ये ऊपर की तरफ आपको टाइम मिल रहा है जैसा कि वहां पर होता है, और जो नोटिफिकेशन है आपकी यहाँ से स्टार्ट नहीं हो रही है, बिल्कुल नीचे से स्टार्ट हो रही है। आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन यहाँ से स्टार्ट हो रही है, और अगर आपको नोटिफिकेशन रीड करना हो तो आप यहाँ पर स्वैप करेंगे, यहाँ नोटिफिकेशन पे क्लिक करके तो ये सारी नोटिफिकेशन आपकी ऊपर की तरफ पूरी दिख जाएंगी। मतलब आपको यहाँ नीचे स्वैप करना रहेगा और सारी नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर दिख जाएंगी। तो इसको कहते हैं कस्टमाइजेशन। और जो उसका फॉन्ट है बिल्कुल सेम वहां पर कस्टमाइज हो गया है। और जैसे ही मैं वॉलपेपर चेंज करूंगा तो ये भी यहाँ पर चेंज हो जाएगा। तो बहुत ही कमाल की वाली जो लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन है, बहुत ईजी स्टेप में आप कर सकते हैं। कोई भी थर्ड पार्टी ऐप डाउनलोड करने की कोई भी जरूरत नहीं है। आपको samsung की खुद की ऐप से इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। कैसे, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको जाना है अपने samsung galaxy के गुड लक ऐप में। गुड लक ऐप ये बहुत कम, मतलब जितने भी अपकमिंग samsung के फ़ोन है सब में तो सपोर्ट करता है, तो ये पहले के जो फ़ोन है उसमें शायद कुछ कुछ में सपोर्ट करता है। तो यहाँ जाने के बाद आपको क्या करना है, नीचे की तरफ जाएंगे, आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर लॉक स्क्रीन का। आप देखेंगे यहाँ पर आपको सबसे ऊपर ही मिल रहा है लॉक स्क्रीन स्टार का। आपको पहले तो उसमें चले जाना है। उसमें चले जाने के बाद यहाँ पर क्या करना है, अगर आपको ये यहाँ पर नहीं गुड लक ऐप नहीं मिल रही है तो हो सकता है अगर आप यहाँ पर लॉक स्टार को सर्च मारेंगे ये ऐप भी आपको अपने galaxy स्टोर में शायद मिल सकती है, क्योंकि मेरे samsung A thirty S में मेरे को ये डायरेक्ट पहले ही मिल गया था, बाद में मुझे गुड लक ऐप का भी एक्सेस वहां पर मिल गया था। यहाँ पर आप देखेंगे ये आ चुका है। यहाँ पर आपको सबसे पहले करना क्या है, यहाँ एडिट पोर्ट्रेट वाली लॉक स्क्रीन पर क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद ये पहले तो आपका ऐसे होगा, आप देख रहे होंगे ये बहुत सारे ऐसे रो ऐसे दिख रहे होंगे आपको। यहाँ से करना है इसको कस्टमाइज, ठीक है, या ऐड कर लेना है। उसके बाद आपको कर लेना है इसको बिल्कुल नीचे की तरफ। आप देखेंगे ये बिल्कुल नीचे की तरफ आ गया है। नोटिफिकेशन अब आपको ये नीचे तरफ दिखने वाली है। और जो भी यहाँ पर आइटम आपको दिख रहे होंगे, लाइक यहाँ पर पहले आपको म्यूजिक वाला आइडियो को आपको हटा लेना है, लॉक स्क्रीन का आइकन है वो हटा लेना है। अगर आप नहीं चाहते आपको शॉर्टकट्स भी दिखे वहां पर तो शॉर्टकट्स को भी हटा सकते हैं, तो शॉर्टकट्स को भी हटा सकते हैं। अगर लगाना चाहें तो आप वहां पर लगा सकते हैं। तो ये चीज़ हो गई। यहाँ पर आपको करना क्या है, अब ये सब तो यहाँ पर आपने कस्टमाइज कर लिया, ये कस्टमाइज तो यहाँ पर बहुत ही इजीली हो जाएगा और कस्टमाइज कर लिया। आप चाहें तो क्लॉक की थोड़ा बहुत यहाँ पर स्टाइल स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं, बट हम यहाँ पर स्टाइल को चेंज नहीं करेंगे। और यहाँ से इसको कर दिया हमने सेव। सेव करने के बाद अब आपको क्या करना है, इसी से बैक आना और यहाँ पर आपको जाना है क्लॉक फेस वाले आइटम में, क्योंकि अपन को जो क्लॉक फेस है बिल्कुल सेम वहां पर iOS 16 जैसी रखनी है। तो यहाँ पर क्लॉक फेस में जाना है।
यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन चूज कर लेना है। लॉक स्क्रीन चूज करने के बाद यहाँ पर ये ओपन हो जाएगा। ओपन करने के बाद आपको करना क्या है, पर आपको चले जाना है प्लस वाले आइकन पे। जैसे कि मैंने यहाँ पर ही आपको फर्स्ट क्रिएट करना है, वो जो मैंने क्रिएट है वो हटा दो, आपको दोबारा क्रिएट करना है। तो ये पहले वाली जो लॉक स्क्रीन आपको दिख रही होगी, आपको इसको हटा देना है। टाइम वाला यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको डिजिटल पे ले लेना है। डिजिटल पे लेने के बाद आपको पहले तो उसकी जो फॉन्ट है उसको सेट कर लेना है कि किस हिसाब से फॉन्ट आए। तो मैंने इसको फॉन्ट को यहाँ पर सेट कर लिया, टाइम और टाइम को भी सेट कर लिया कि किसमें का अपन को टाइम चाहिए। और चाहें तो आप यहाँ से कलर भी चूज़ कर सकते हैं, जो भी आप कलर करना चाहें यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हैं। एक एक चीज़ का कलर आप बिल्कुल जो अपने हिसाब से करना चाहें यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हैं। कलर चूज़ वो सब कुछ हो गया। अब आपको कर लेना है उसको टोटल एडजस्ट, ताकि बिल्कुल सेम वो वैसा ही लगे। आपको ऐसा ही जूम इन जूम आउट करके इसको पूरी तरह से एडजस्ट कर लेना है। अब मैं इसका थोड़ा सा कलर चेंज कर लूँ ताकि आपको ईजीली दिख जाए। लाइक मैं यहाँ पर इसको ब्लैक ही कर देता हूँ ताकि इजीली आपको वहाँ पर नोटिफिकेशन पे नज़र आए। तो ये टाइम मैंने यहाँ पर सेट कर लिया। यहाँ पर सेट करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ से इसको कर देना है डाउनलोड। डाउनलोड करने के बाद ये डाउनलोड हो जाएगा। आपको इस पर अप्लाई पे क्लिक करना है और उसको यहाँ से अप्लाई कर देना है। जैसे ही अप्लाई करेंगे ये अप्लाई हो जाएगा और आपको अपनी लॉक स्क्रीन पे ये दिखने लग जाएगा। आप देखेंगे आपको लॉक स्क्रीन पे वैसा का वैसा ही यहाँ पर दिख रहा है। आपको नोटिफिकेशन देखना हो तो आप यहाँ नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे, सारी नोटिफिकेशन आपको दिख जाएगी। वहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन पे आप म्यूजिक प्लेयर भी लगा सकते हैं, तो आप यहाँ पर म्यूजिक प्लेयर का भी यूज़ कर सकते हैं। इस लॉक स्क्रीन पे भी म्यूजिक विजार्ड भी दिख जाएगा। कोई भी अगर मैं म्यूजिक चलाऊंगा तो उसका विजार्ड्स भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। आपको ऐड ऑन भी कर सकते हैं उसके लिए, तो मैं ऐड ऑन करना भी बताया आपको। यहाँ नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको सारे नोटिफिकेशन आइकन भी यहाँ पर मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये जो सबसे मेन चीज़ है, बाकी सब तो चीज़ अलग है। मेन चीज़ ये है कि आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं बिल्कुल सेम एट इट इज़, जैसा कि वहाँ पर आपने देखा होगा। अब यहाँ पर फिर चेंज हो गया, अब मैं दोबारा से इसको चेंज करूँगा तो ये दोबारा से वहाँ पर चेंज हो जाएगा। बिल्कुल सेम iOS 16 की तरह आप यहाँ पर लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज कर सकते हैं, नोटिफिकेशन को नीचे कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ यार लाइक तो करना ना भूलो, और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलो, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और सबसे जरूरी चीज़ दोस्तों यार, अभी तक अगर आपने मुझे Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार मुझे Subscribe करना ना भूलो, और साथ में नोटिफिकेशन वाला आइकन भी दबाना मत भूलिएगा, ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट डालूंगा आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन आए। तो थैंक यू दोस्तों।